हलो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि स्टैमिना कैसे बढ़ाएं तो दोस्तों मैं हूँ मुहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं AF Fitness यहाँ आपको Fitness और Health की नई नई जानकारी मिलती है आपके द्वारा किसी कार्य को निश्चित तीवरता के साथ लंबे समय तक करने की क्षमता को स्टैमिना के नाम से जाना जाता है शारीरिक गतिविदियों को करने के लिए शक्ती की जरूरत होती है और यह शक्ती हमें स्टैमिना से मिलती है अक्सर कहा जाता है कि स्टैमिना की आवश्यक्ता केवल एथलीट्स को होती है लेकिन ऐसा नहीं है, एक मा को अपने नवजात शिशु को संभालने वह अपने बड़े बच्चों के पीछे सुबह सुबह दूद का गिलास लेकर दोड़ने के लिए भी स्टैमिना चाहिए होता है, इसके अलावा दिन भर घर के काम करने के लिए और कामकाजी महिला को घर व और ओफिस दोनों जगह के कामों को संभालने के लिए भी स्टैमिना की जरूरत पढ़ती है, स्टैमिना को मानसिक वर शारीरिक दो आधारों पर विभाजित किया जाता है, स्वस्त जीवन के लिए सबी व्यक्तियों में दोनों तरह का स्टैमिना होना बेहत जरूरी होता है स्टैमिना क्या है? स्टैमिना को साधारन शब्दों में समझा जाए तो कह सकते हैं कि व्यक्ति की शारीरिक वर मानसिक स्टर की वक्षमता जिसके द्वारा किसी भी कार्य को लंबे समय तक किया जा सकता है, मुख्यता इसको शारीरिक कार्य, जैसे, खेल या व्यायाम के लि ये निरंतर प्रयास करना चाहिए, स्टैमिना सही होने से आप किसी भी कारिय को बहतर तरीके से जल्द पूरा कर सकते हैं, स्टैमिना बढ़ाने का उपाई और तरीके, स्टैमिना बढ़ाने के कुछ आसान और कारगे उपाई हैं, एक्सरसाइज करना, जिसमें एरोबिक एक् exercise, आपको अपना शारीरिक stamina बढ़ाने के लिए नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए, यह आपकी उर्जा के सतर में बढ़ोतरी करता है, व्यायाम करने से आप शारीरिक कारियों को लंबे समय तक करने के लिए सक्षम हो पाते हैं, विशेशग्यों का कहना है कि व्यायाम क प्रतिविधी चुनें जो आप प्रतिएक दिन आराम से कर सकें, एरोबिक व्यायाम करते समय लगभग सभी मास पेश या सक्रिय होती हैं, आप अपने हृदय को स्वस्त रख कर अपने स्टैमिना में सुधार कर सकते हैं, उदाहरन के लिए आपको साइक्लिंग, वॉकिंग, जोगंग, एरोबिक्स और स्विमिंग आदी को नियमित रूप से करना चाहिए, इनको प्रतिएक दिन करीब आधा से एक गंटा करें, धीरे धीरे आप इसके समय को बढ़ा सकते हैं, स्टैमिना बढ़ाने के लिए अन्य एक्सरसाइज, प्रतिएक दिन कुछ वेट ट्रेनिंग करें, अमेरिकन मेडिकल कॉलेज ओफ स्पोर्ट्स मेडिसिन के अनुसार, वेट ट्रेनिंग से न केवल आपकी मानस्पेशियों की ताकत बढ़ती है, बलकि इससे आपका रक्चाप, हड़ियों के घनत्व, बोन डेंसिटी और लचीलेपन में भी सुधार होता है, यह आपकी उर्जा के स्तर और स्टैमिना को बढ़ाता है, भार को उठाने से ताकत में वृद्धी होती है, इस व्यायाम की शुरुआत आप कम भार उठाने से करें और बाद में इसको बढ़ाते जाएं, कुछ दिनों बाद आप महसूस करेंगे कि आपके द्वारा भार को उठाने की क्षमता में बढ़ोतरी हो चुकी है, स्टैमिना बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थ, स्टैमिना बढ़ाने के लिए सही आहार भी बहुत महत्वप उच्छ गुनवत्ता वाली फैट, खनेज, फाइबर और प्रोटीन शामिल हो, इसके अलावा ओमेगा तीन फैटी एसिद लेने के लिए आप हरी सबजियों, फलों वा मच्वी का सेवन कर सकते हैं, ये सब ही आपके हृदय और रक्ट संचार में सुधार करते हैं, इसके सा पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से शरीर को कई लाब होते हैं, इससे न सिर्फ वजन कम होता है, बल्कि गुर्दे, किड्नी में पत्री होने से भी बचा जा सकता है, पानी पीने से मानस्पेशियों की ठकान को दूर किये जाने में सहायता मिलती है, व्यायाम के दौरान शरीर से लगातार पसीना निकलता है, ऐसे में शरीर में पानी के स्तर को बनाए रखने के लिए आपको बीच बीच में आराम लेते हुए पानी पीते रहना चाहिए, स्टैमिना बढ़ाने के लिए करें आराम, विशेशग्यों द्वारा स्टैमिना को बढ़ाने के लिए प मस्तिश्क सक्रिय रहता है, इस अवस्था में ही व्यक्ति सपने देखता है, नींद की आवश्यक्ता होती है, यह आपके शरीर और मस्तिश्क को आपकी गतिविद्यों के माध्यम से शक्ति देने के लिए जरूरी मानी जाती है, आपके लिए आवश्यक नींद का समय आपकी आयूपर निर्भर करता है, वैसे सामान्य व्यक्ति को 7-9 गंटों की नींग लेनी चाहिए, बताया जाता है कि 6-6 कम गंटों की नींग लेने से शरीर की उर्जा में कमी आती है और आप कोई भी कारे सही तरह से नहीं कर पाते हैं, मानसिक स्टैमिना को बढ़ाने के लिए मस् अब मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए आप अपना खयाल रखे, अपनी फैमिली का खयाल रखे, जय हिंद, जय भारत